बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने देखा था कि hospital and hospital pharmacy, aims of hospital pharmacy. आज का हमारा लेक्चर है hospital and its organization. Again हम हॉस्पिटल को डिफाइन करते हैं। The hospital can be defined as healthcare unit which incorporate a combination of specialized scientific equipments and functioning through trained and certified healthcare professionals working as a team for the common purpose of providing medical services to the population. Organization of hospital. Organization is defined as a dynamic process in which various managerial activities bring and bind people together for the achievement of common goals and objectives. देखिए, ऑर्गेनाइजेशन एक तहरीक का नाम है, यानी एक मुतहर्रिक चीज़, एक कंटिन्यूस प्रोसेस का नाम है जिसका काम क्या है, लोगों को इकट्ठा करना टीम्स की शक्ल में to achieve common goals and objectives. हर इदारे का या ऑर्गेनाइजेशन का कोई सरबराह होता है जिसको हम कहते हैं मैनेजर, डायरेक्टर भी कह सकते हैं आप, एडमिनिस्ट्रेटर भी कह सकते हैं। लेकिन हॉस्पिटल फार्मेसी या हॉस्पिटल के अंदर जब हम लोग हायरार्की की बेस पे ऑर्गेनाइजेशन को क्लासीफाई करते हैं तो सबसे पहले हमारे पास आता है एडमिनिस्ट्रेटर, सेकंड डायरेक्टर है, और उसके नीचे जो मेडिकल स्टाफ काम कर रही होती है। ये सब मिल के क्या काम करते हैं, हेल्थ केयर प्रोवाइड करते हैं लोगों को। तो ऑर्गेनाइजेशन का काम ही यही है कि ऑर्गेनाइज़ करना, लोगों को इकट्ठा करना टीम्स की शक्ल में और उनको मुख्तलिफ़ सरबराही काम सौंप के अपने कॉमन गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करना होता है। डिफरेंट हॉस्पिटल्स के डिफरेंट मैनेजिंग सिस्टम्स होते हैं और इसके साथ साथ डिफरेंट मैनेजर्स भी होते हैं। तो उस मैनेजर को जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट बॉडी होती है हॉस्पिटल के अंदर, गवर्निंग बॉडी कहते हैं। अब गवर्निंग बॉडी कौन होता है वो हम आगे देखते हैं कि गवर्निंग बॉडी किसको कहते हैं। आप उसको मैनेजर कह सकते हैं, आप एडमिनिस्ट्रेटर कह सकते हैं, या इदारे का जो सरबराह होता है उसको हम लोग क्या करते हैं, गवर्निंग बॉडी कहते हैं, या बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स भी कहते हैं अगर प्राइवेट हॉस्पिटल्स की बात की जाए, बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज़ भी कहते हैं। कोई चैरिटी हॉस्पिटल है उसका जो सरबराह होगा वो बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज़ होगा।
अब इसी तरह गवर्नमेंट हॉस्पिटल के अंदर आपका सुप्रिटेंडेंट है, मेडिकल सुप्रिटेंडेंट, जो कि हॉस्पिटल की एक्टिविटीज़ को मैनेज कर रहा होता है, टीम्स बना रहा होता है, उनको पॉलिसीज़ दे रहा होता है, पॉलिसीज़ के बेस पे प्लान्स बना रहा होता है, प्लान्स की बेस पे डिफरेंट प्रोग्राम्स को तरतीब दे के अपने कॉमन गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करता है। ये मेडिकल सुप्रिटेंडेंट कौन अपॉइंट करता है? हेल्थ हेल्थ मिनिस्ट्री। आपकी जो हेल्थ मिनिस्ट्री है वो मेडिकल सुप्रिटेंडेंट को अपॉइंट करती है टू ऑर्गेनाइज या फिर direct the hospitals activities. Military hospital के अंदर कमांडिंग ऑफिसर है जो हॉस्पिटल को मैनेज कर रहा होता है, और प्राइवेट हॉस्पिटल के अंदर एक ऑर्गेनाइज गवर्निंग बॉडी होती है जिसको हमने पहले जिक्र किया कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हो या बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज़ हो, वो हॉस्पिटल के जो इंतज़ामी काम है उनको देख रहा होता है। अब हमने जिक्र किया गवर्निंग बॉडी। गवर्निंग बॉडी किसको होना चाहिए? या किसी भी इदारे का जो मैनेजर है, सरबराह है, स्पेशली हेल्थ का जो यूनिट है इतना सेंसिटिव है, जहाँ पे लोगों की ज़िंदगी के लिए काम किया जाता है, इतने सेंसिटिव एरिया में किसको सरबराह होना चाहिए, किसको हम गवर्निंग बॉडी कह सकते हैं, उसमें ऐसी कौन सी खासियत होनी चाहिए? तो वो तीन चार बुनियादी चीज़ें हैं जिसकी बेस पे हम किसी भी शख्स को किसी इदारे का सरबराह या गवर्निंग बॉडी या मैनेजर आप कह सकते हैं, एडमिनिस्ट्रेटर कह सकते हैं, उसको हम मुकर्रर करते हैं। तो सबसे पहली बात यह कि वो बहुत ही सियाना आदमी हो, जो दिए गए मुख्तलिफ़ फील्ड्स हैं तीन चार, उसमें बला की महारत रखता हो, तो उस बेस पे हम लोग क्या करते हैं, उसको किसी भी इदारे का मैनेजर मुकर्रर करते हैं। सबसे पहले ये कि मेडिकल एजुकेशन, आप हॉस्पिटल को रन कर रहे हैं तो ज़रूरी है कि आप लोगों को ऐसे बंदे को मैनेजर बनाना चाहिए जो मेडिकल फील्ड से बिल्कुल वाकिफ़ हो, जिसके पास एम बी बी एस की डिग्री हो, उसने मुख्तलिफ़ तरह के रिसर्च आर्टिकल्स लिखे हों और अपने फील्ड में महारत रखता हो, या फिर वो बंदा जो रिसर्च वर्क उसका बहुत स्ट्रॉन्ग है, लाइक कह लीजिए कोई साइंटिस्ट है जो मेडिकल फील्ड के बारे में बहुत ज़्यादा जानता है, उसको चलाना चलाना पता है, एडमिनिस्ट्रेशन में उसने बहुत ज़्यादा रिसर्च की हुई है, ये एक अच्छा मैनेजर है, उस शख्स को भी हम लोग एज आ गवर्निंग बॉडी मुकर्रर कर सकते हैं। लाजमी नहीं कि उस बंदे के पास एम बी बी एस की डिग्री हो, बल्कि लाजिम यह है कि वो उस फील्ड के बारे में बहुत कुछ जानता हो, जो मैनेजरियल एक्टिविटीज़ हैं, टीम कैसे बनानी है, उनको ऑर्गेनाइज़ कैसे करना है, पॉलिसीज़ कैसे बनानी है, फिर उन पॉलिसीज़ की बेस पे प्रोग्राम्स कैसे तरतीब देने हैं, इन सब चीज़ों के बारे में वो उसका जो तजुर्बा है, तजज़िया है, वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो तो हम उस शख्स को एज अ ऑर्गेनाइजिंग बॉडी या गवर्निंग बॉडी मुकर्रर कर सकते हैं। तीसरे नंबर पे एडमिनिस्ट्रेशन। कुछ लोगों में ये खासियत होती है कि वो अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर होते हैं, तो उनको भी एज अ गवर्निंग बॉडी हम लोग मुकर्रर कर सकते हैं। और आखिर पे हमारी मत मारी जाती है कि हम पॉलिटिक्स को हेल्थ सेक्टर में ले आते हैं कि किसी भी बंदे को आपने खुश करना है तो आप उसको हॉस्पिटल का डायरेक्टर बना दें, हॉस्पिटल का एडमिनिस्ट्रेटर बना दें। जिस तरह यहाँ पे मैट्रिक पास लोगों को एजाज़ी एम बी बी एस की डिग्रियाँ मिलती हैं, इसी तरह ही अपने पॉलिटिक्स पॉलिटिकल गोल्स को अचीव करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, नालायक लोगों को आके बड़े बड़े सेंसिटिव पोस्टों पर बिठा देते हैं, जिससे पूरे सिस्टम का बेड़ा गर्क हो जाता है। लेकिन ये ऑप्शनल है, लाजमी नहीं है, एक ऑप्शनल है। जिसे मैंने पहले जिक्र किया कि ख़ास मकासद के लिए हम लोग ऐसे नकम्मों को अपने हेल्थ सेक्टर्स में आके तैनात करते हैं, आमतौर पर ये होता नहीं है। अब गवर्निंग बॉडी के फंक्शंस क्या है, क्या क्या काम करता है एक इदारे का सरबराह। सबसे पहले तो ये कि जी गवर्निंग बॉडी क्या करता है, पॉलिसीज़ को फ्रेम करता है, मेजर पॉलिसीज़ को, उन्हीं पॉलिसी के बेस पे प्लान्स बनाता है and programs of hospitals. Secondly governing body का क्या काम है, appoint a hospital administrator to get various functions perform like clinical services, nursing and pharmacy activities etcetera. अब यहाँ पे कहेंगे आपको जी अब गवर्निंग बॉडी तो खुद एडमिनिस्ट्रेटर है, उसको नेक्स्ट एडमिनिस्ट्रेशन की क्या ज़रूरत है। देखिए हॉस्पिटल एक बहुत बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है, एक अकेला बंदा पूरे अस्पताल को नहीं देख सकता। तो इसी तरह जो अथॉरिटी होती है उसको हम सेंट्रलाइज से डिसेंट्रलाइज करते हैं। सेंट्रलाइज का मतलब ये कि तमाम तरह के इख्तियार एक ही बंदे के पास हों। सपोज़ करें आपने कोई मेडिसिन परचेज़ करनी है हॉस्पिटल फार्मेसी के लिए, तो आपको इजाज़त लेनी होती है सेंट्रल कमेटी की, जिसका सरबराह एम एस कह लीजिए या कमांडिंग ऑफिसर। ये तमाम तरह की जो एक्टिविटीज़ दिन भर कैरी आउट होती हैं हॉस्पिटल के अंदर तो सब को वो एक ही बंदा देख रहा हो। इसको कहते हैं सेंट्रल अथॉरिटी। ये इतनी कामयाब नहीं है। आप अपने काम को इतना अच्छे तरीके से सर अंजाम नहीं दे सकते। तो जो इदारे का सरबराह होता है, वो क्या करता है कि अपनी जो अथॉरिटी होती है उसको डिसेंट्रलाइज कर देता है। डिसेंट्रलाइज का मतलब ये कि मेडिकल डिपार्टमेंट के एक सरबराह मुकर्रर कर दे, फार्मेसी डिपार्टमेंट का और सरबराह मुकर्रर कर दे। यानी मुख्तलिफ़ डिपार्टमेंट्स के अंदर डिफरेंट मैनेजर्स अपॉइंट करके जो वो उस डिपार्टमेंट के ही एक्टिविटीज़ को देखे। फिर मैनेजर्स भी जो होते हैं, वो अपने अंडर जो मेडिकल स्टाफ होता है, उनको मुख्तलिफ़ तरह के शॉर्ट गोल्स देते हैं ताकि वो अपने टारगेट को अचीव कर सकें। तो ये दो फ़ंक्शंस होते हैं गवर्निंग बॉडी के, एक तो पॉलिसीज़ बनाना, प्लान्स बनाना और हॉस्पिटल के प्रोग्राम्स बनाना। सेकेंडली क्या कि वो डिफरेंट मैनेजर्स की या हेड ऑफ़ डिपार्टमेंट्स की उनको अपॉइंट करना ताकि वो अपने अपने डिपार्टमेंट की सर्विसेज को अच्छे तरीके से सर अंजाम दें और अपने गोल्स जो हमने पहले पढ़ चुके हैं, अपने बेसिक गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स को अचीव कर सकें। आज का लेक्चर हमारा यहीं तक था। नेक्स्ट इंशाल्लाह पढ़ेंगे हॉस्पिटल की classification on the basis of clinical ground, on the basis of size, on the basis of ownership. इंशाल्लाह वो नेक्स्ट लेक्चर में या तो ऑडियो रिकॉर्ड कराऊंगा या फिर वीडियो लेक्चर रिकॉर्ड कराऊंगा आप लोगों को। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा और अपने अच्छे कमेंट से मुझे आप लोग आगाह करें कि कौन सी बेहतरी लाई जा सकती है अपने जो ऑनलाइन हमारे लेक्चर्स हैं। अपने सजेशन से, अपने अच्छे कमेंट से इंशाल्लाह मुझे ज़रूर आगाह कीजिए ताकि हम इस चीज़ को और बेहतर तरीके से आगे लेके चलें। Thank you so much. अस्सलाम वालेकुम।